Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए एक फेस पैक लेके आई हुई हूँ और ये जो फेस पैक मैं आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये आपकी मुरझाई हुई स्किन और डल स्किन से छुटकारा दिलाएगा। ये आपके काले दाग धब्बे, pigmentation और ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है तो उसे भी दूर करेगा। ये फेस पैक आपकी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट बनाएगा और आपकी स्किन पे एक चमक लेके आएगा। और अगर आपको sun tan की प्रॉब्लम है ये उससे भी आपको छुटकारा दिलाएगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम आज की जो हमारी होम रेमेडी है उसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। और इस होम रेमेडी को बनाने के लिए हमने क्या-क्या यूज़ किया है चलिए वो आपको दिखाते हैं। हमने यहाँ पर लिया है एक चम्मच दही। तो ये हमारा घर का बना हुआ दही है।
दही में लैक्टिक एसिड के अलावा जिंक और कई मिनरल मौजूद होते हैं, जो आपकी स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। ये पिंपल से लेकर दाग धब्बों और झुर्रियों जैसी कई प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाता है। दही आपकी स्किन में मॉइस्चर को लॉक करके रखता है और आपकी स्किन को हेल्थी बनाता है।
अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं चंदन पाउडर। तो हम यहाँ पे एक चम्मच चंदन पाउडर यूज़ कर रहे हैं। अगर आपके पास चंदन पाउडर नहीं है तो आप मुल्तानी मिट्टी का जो पाउडर होता है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। चंदन पाउडर का इस्तेमाल न केवल चेहरे को सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाता है, बल्कि इसके इस्तेमाल से स्किन से जुड़ी कई समस्याओं का समाधान भी हो जाता है। ये आपकी स्किन को निखारता है और दाग धब्बों को भी दूर करता है। और इसके बाद हम जो लास्ट चीज़ इसमें ऐड करने वाले हैं वो है ऑरेंज। अगर आपके पास ऑरेंज नहीं है तो यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगी, ऑरेंज नहीं है तो आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम पहले ऑरेंज को छील लेंगे और इसके बाद हमें इसके जूस की ज़रूरत है। हमें इसके छिलके नहीं चाहिए। छिलके के पाउडर का एक फेस पैक है, वो भी मैं बहुत जल्द लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। तो ये जो छिलके हैं मैंने वेस्ट नहीं करूँगी, इसको मैं सुखा कर रख लूँगी और इसका मैं एक पाउडर बना के रख लूँगी। तो यहाँ पर हम दो स्लाइस लेंगे इसके और इसके अंदर का जो जूस है उसे हमें निकाल के इसमें ऐड करना है। तो आप देख सकते हैं जूस मैं किस तरह से निकाल रही हूँ। इसका जो गंदगी वो हटा देंगे हम और इसको थोड़ा सा कट करके इस तरह से हम इसका जूस निकाल लेंगे। तो हमें यहाँ पे ज़रूरत के हिसाब से ही लेना है। मैं यहाँ पे दो स्लाइस ले रही हूँ, अगर आपका एक स्लाइस काफ़ी है तो उतना ही लें आप। इसका जो बीजा है मैं वो निकाल दे रही हूँ बीज। तो इसका भी मैं जूस निकाल के इसमें ऐड कर लूँगी।
ऑरेंज विटामिन सी से भरपूर होता है और ये आपकी स्किन को क्लीन करता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं जिससे पिंपल कम होते हैं और आपके अगर दाग धब्बे हैं तो उसे भी ये बहुत हद तक कम करता है और ये आपकी pigmentation को भी दूर करने में बहुत हेल्प करता है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो आप इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा।
और ये जो फेस पैक आज मैंने बनाया, ये आपकी स्किन से जुड़ी हुई कई प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाएगा। अगर आपको ब्लैक हेड्स है उसे भी ये दूर करेगा और आपकी स्किन को एकदम सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाएगा। तो देखिए हमारे यहाँ पे पेस्ट बनके तैयार हो गया है और इसे लगाना कैसे है, चलिए वो आपको हम दिखा देते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी स्किन को अच्छे से साफ़ कर लिया है, यानी कि मैंने फेस वॉश कर लिया था और मेरे चेहरे पे कोई भी मेकअप नहीं है, सिर्फ एक लिपस्टिक लगी हुई है और काजल स्किन पे। इसके बाद इसके अलावा और कुछ नहीं लगा है। उसके बाद हम एक इस पेस्ट को अच्छे से अपने हाथों से लगा लेंगे। अगर आप ब्रश से लगाना चाहें तो ब्रश का भी यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे सिर्फ हाथों से लगाया है और कोई भी मैंने मसाज वगैरह नहीं की है। सिर्फ इस पैक को हमें इसी तरह से लगा लेना है और इसके बाद इस पैक को हमें सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देना है। तो आप देख सकते हैं मैंने अपने फेस पे अच्छे से लगा लिया है और पंद्रह मिनट के लिए मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं। उसके बाद ये मेरा जो फेस पैक है वो अच्छे से सूख गया है और इसे मैं अब नॉर्मल पानी से धो लूँगी। और आप देख सकते हैं मैं अपने फेस को अच्छे से धोकर आ गई हूँ और ये मेरे फेस पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा ग्लो है। तो इसे आप यूज़ करके अपने चेहरे पे जो भी मतलब प्रॉब्लम्स हैं उससे छुटकारा पा सकते हैं। इसके बाद अगर आप कोई भी डे क्रीम यूज़ करना चाहें तो आप उसे लगा सकते हैं। मैं क्रीम की जगह हमेशा एलोवेरा जेल का यूज़ करती हूँ, इसी वजह से मैं यहाँ पर एलोवेरा जेल लगाऊंगी। एलोवेरा जेल आपकी स्किन पे जो भी दाग धब्बे होते हैं, डार्क सर्कल होते हैं, उसे भी ये बहुत हद तक कम करता है। इसीलिए मैं ज़्यादातर एलोवेरा जेल का ही यूज़ करती हूँ। फ्रेंड्स, आपको अगर आज की मेरी होम रेमेडी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।